हेलो, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? अच्छे से होंगे। तो आज हम एक नए ट्रिक के साथ आपको दही जमाने बताएंगे, जो कि दो पाँच मिनट के अंदर आपका दही जम के रेडी हो जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध लिए हैं, आधा के जी दूध है, पैकेट वाला है, सूधा दूध है। तो यहाँ पर दूध को अच्छी तरह से हम खौला देते हैं, इसे पानी नहीं डाले हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं आधा के जी ही दूध है और यहाँ पर इस तरह से दो तीन बार चलाते हुए इसे खौला देना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दूध खौलने वाला है और खौलने के बाद जब ये उबाल आ जाएगा उसके बाद इसको हम नीचे उतार देंगे और नॉर्मल होने तक इसको रखेंगे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। और मेरे चैनल पर नए नए रेसिपी आते हैं तो डेली आता है मेरे चैनल पर रेसिपी। अगर आपको रेसिपी पसंद हो तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दूध उबाल हो गया है। अब इसे हम नीचे उतार कर रख दिए हैं। तो यहाँ पर एक कढ़ाई लिए हैं, इसमें पानी डाल दिए हैं, इसमें स्टैंड डालेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अब यहाँ पर पानी जो है खौलने लगा है, इसको उबाल लाना है। और इसमें यहाँ पर देखिए जो दूध रखे हैं वो थोड़ा कम गर्म है, तो यहाँ पर नॉर्मल हो गया है। अब दूसरे बर्तन में इसको डाल दे रहे हैं। तो यहाँ पर सारा दूध दूसरे बर्तन में हम डाल दिए हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं डाल दिए हैं दूसरे बर्तन में। अब यहाँ पर जो कढ़ाई में पानी गर्म हो रहा है, जो यहाँ देख रहे हैं पानी गर्म हो रहा है, उसमें हम स्टैंड डाल दिए हैं। और जो दूध का बर्तन है उसको इसमें बीच में रख दिए हैं। और ये जोरन है दही जो चारों तरफ से हम डाल दिए हैं। अब इसको ढक देते हैं। यहाँ पर देखिए एक बार इसको ढक देना है और फिर पूरा कढ़ाई को ढक ढक दे रहे हैं। तो इस तरह से दो से तीन मिनट तक इसको खौला देना है, ज़्यादा देर तक नहीं खौलाना है, दो से तीन मिनट तक ही खौला देना है। उसके बाद इसको उतार लेंगे। तो हम आपको आगे वीडियो में दिखाते हैं कि दही कितना अच्छा जमा है और ये बहुत टेस्टी लगता है। आपको एकदम खट्टा दही नहीं रहेगा, मीठा दही बनता है। तो आप इस तरह से जल्दी में अगर आप हैं तो जल्दी जल्दी दही बनाना चाहते हैं कम टाइम में, तो इस तरीके से आप दही जमाइए और खाइए। तो यहाँ पर देख सकते हैं एकदम काट के निकाले हैं, देख सकते हैं अब दही कितना अच्छा जम गया है। अब इसको हम रख देंगे और 10 से 15 मिनट जब नॉर्मल हो जाएगा, ठंडा हो जाएगा, तब इस दही को यूज कीजिए, खाइए, बहुत अच्छा लगेगा। तो इस तरह के तरीके से दो से तीन मिनट में आप दही को आसानी से घर पर जमा सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये दही ठंडा हो गया है। अब यहाँ पर आप देखिए कितना अच्छा दही जमा है, आप देख सकते हैं। देखिए कितना अच्छा दही जम के रेडी हो गया है। तो इस तरीके से दो से तीन मिनट में दही जमा के रेडी कर लीजिए और जब भी मन करे फटाफट दही जमाइए और खाइए। तो मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इसी तरह से मेरे चैनल पर नए नए रेसिपी आते हैं।
तो दि, हर दिन के दो से अढ़ाई बजे के बीच में मेरा वीडियो आ जाता है। तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।